हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम दो कंपनियों को कवर करने वाले हैं, एक है टीसीएस और एक देने जा रही है SPLIT. ठीक है, दोनों कंपनियों को हम कवर करेंगे और टीसीएस के अंदर बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है, वो हम देखेंगे और पूरे डिटेल में आप लोगों को समझाने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मार्केट को देख लेते हैं। तो मार्केट दोस्तों यहाँ पर ट्रेड कर रहा है अठारह हज़ार पाँच सौ छियासी पर। एक शानदार तेजी आई हुई है और इस शानदार तेजी में दोस्तों जो हमारे रिसर्चर है, हमारे जो टीम मेंबर हैं, उन्होंने बहुत अच्छे टेलीग्राम पे दोस्तों लेवल दिए हैं, जाके आप चेक कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाजार ने हाई लगा दिया अठारह हज़ार पाँच सौ संतानवे रुपये पचपन पैसे और यही दोस्तों क्या बन गया, बावन बिक का हाई बन गया। अब बचा है दोस्तों ऑल टाइम का हाई, क्योंकि सेंसेक्स ने लगा लिया, बैंक निफ्टी ने लगा लिया, अब निफ्टी की बारी है। अगर निफ्टी अठारह हज़ार छः सौ पचास चले जाता है तो हमें नया बावन बिक का हाई और नया ऑल टाइम का हाई मिल जाएगा। तो अब दोस्तों देखते हैं कब तक ये लेवल पार होता है। जैसा भी पार होगा हम अपडेट करेंगे, जैसा भी अपडेट आएगा वो भी हम आपको अपडेट करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए चलते हैं और टीसीएस को पहले देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टीसीएस का आज का परफॉर्मेंस एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिख रहा है। टीसीएस देश की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है, IT industry में सबसे बड़ी कंपनी है, ग्लोबल में मतलब विश्व में दूसरी सबसे बड़ी IT company है। ठीक है, उसके साथ ही अगर आप देखेंगे अगर आज का परफॉर्मेंस तो स्टॉक चौंतीस सौ आठ रुपये पर ट्रेड करा है आधे परसेंट की तेजी के साथ। इसका प्रीवियस क्लोज था तैंतीस सौ नब्बे रुपये के आसपास, ओपन होता है तैंतीस सौ छियासठ रुपये पर, हाई लगाता है चौंतीस सौ पंद्रह और लो लगाता है तैंतीस सौ पैंसठ रुपये पचपन पैसे। ठीक है, बारह लाख सैंतालीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, पी ई एन रेशो भी बढ़िया है और डिविडेंड यील्ड भी बढ़िया है। देखिए अभी इसके पास लास्ट एक साल का समय बचा हुआ है। अगर ये कंपनी एक साल में, ठीक है, एक साल में पंद्रह लाख करोड़ का अगर मार्केट कैप कर लेती है, ठीक है, तो ये दूसरे नंबर पे बने रहेगी। अदरवाइज, अदरवाइज बैंक मतलब जो हमारी H D F C bank है वो दूसरे पायदान पे आ जाएगी, क्योंकि खुद उसका नौ लाख का मार्केट कैप है, H D F C limited को वो अपने अंदर मर्ज कर रही है, तो वो उसका चार लाख साढ़े चार लाख करोड़ का मार्केट कैप है, तो वो साढ़े तेरह लाख करोड़ का मार्केट कैप लेके बैठ के देश की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी या, ठीक है, और दोस्तों मार्केट की भी दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी। ठीक है, आप देखते हैं आगे क्या होता है। बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो देख ही सकते हैं। लास्ट एक महीने में जो स्टॉक ने एक रिकवरी दिखाई वो बहुत बढ़िया देखने को मिली। छः महीने की मैं बात करता हूँ, छः महीने से स्टॉक थोड़ा सा डामाडोल कर रहा है। पैंतीस सौ का लेवल तोड़ देगा ना तो स्टॉक छः हज़ार के ऊपर, मतलब छः महीने के ऊपर प्राइस पे निकल जाएगा। ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूँ, रिटर्न कम है, लेकिन दोस्तों टेंशन फ्री कंपनी है। जितनी क्वांटिटी उठाना हो, एक उठाना हो, एक लाख उठाना हो, एक करोड़ उठाना हो, जितनी उठाना हो सब उठा सकते हो। क्यों? क्योंकि टेंशन फ्री कंपनी है। ठीक है, कभी नुकसान आपको नहीं देगी।
ठीक है, तो टीसीएस को दोस्तों अपने फोकस में जरूर रखकर चलिएगा। चलिए सबसे पहला अपडेट क्या है वो देखते हैं टीसीएस के ऊपर। तो यहाँ पर आप देखिए एक दिन पहले अपडेट आया है, ठीक है, कि जो मार्केट कैप है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है दोस्तों बाजार की 10 कंपनियों के अंदर, जिसमें टीसीएस और इन्फोसिस का नाम भी है। तो टीसीएस का नाम मतलब खरीदारी भरपूर हो रही है, जिसके कारण स्टॉक भाग रहा है। स्टॉक भाग रहा है तो मार्केट कैप बढ़ रहा है। लगभग अस्सी करोड़, अस्सी हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप बढ़ चुका है। तो हमारे लिए ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट देखने को मिल रहा है। ठीक है, चलो सेकंड अपडेट देखते हैं टीसीएस का। सेकंड अपडेट है दोस्तों म्यूचुअल फंड के तरफ से। म्यूचुअल फंड ने अक्टूबर मंथ का डाटा रिलीज किया है खरीदारी का। तो टीसीएस के अंदर तिरानवे ऐसे म्यूचुअल फंड है जिन्होंने अपना स्टेक खरीदा है। ठीक है, तिरानवे नए म्यूचुअल फंड है और अड़सठ ऐसे पुराने म्यूचुअल फंड थे जिन्होंने टीसीएस से अपना माल निकाला है। कोई दिक्कत नहीं, खरीदने वाले की संख्या यहाँ पर ज़्यादा है। ठीक है, तो हमारे लिए ये भी एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि टीसीएस के अंदर म्यूचुअल फंड बहुत अच्छी तरीके से अभी खरीदारी कर रहा है, अपना जो स्टेक है वो कंटिन्यूसली बढ़ा रहा है। ठीक है, तो इनको यहाँ पर कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी दिख रही है। ठीक है, तो हमें भी यहाँ पर बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी दिख रही है। ठीक है, चलिए अब थर्ड सबसे बड़ा जो अपडेट है वो देख लेते हैं। तो दोस्तों टीसीएस का मैंने चार्ट ओपन कर लिया है। ठीक है, यहाँ पर टीसीएस के बारे में भरपूर आपको डिटेल देखने को मिलेगी, जो जो आपको चाहिए वो सब देख सकते हैं, लेकिन हम आए हैं शेयर होल्डिंग का पैटर्न देखने। ठीक है, अब देखिए शेयर होल्डिंग का आपको पैटर्न दिखाता हूँ मैं। सबसे पहले दिखाता हूँ प्रमोटर्स का। ठीक है, आप देख सकते हैं कैसा है। उसके साथ ही फॉरेन इन्वेस्टर ने इसमें से माल निकाला है, लेकिन डोमेस्टिक कंटिन्यूसली खरीद रहे हैं। गवर्नमेंट भी एक अच्छा खासा स्टेक होल्ड कर रही है, लेकिन डोमेस्टिक इन्वेस्टर में सबसे बड़ा इन्वेस्टर दोस्तों आप अगर देखेंगे तो एलआईसी है। ठीक है, एलआईसी ने क्या किया है दोस्तों, एलआईसी ने यहाँ पर जो अपना स्टेक है वो इंक्रीज किया है और वो कंटिन्यूसली इंक्रीज करते आ रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक Q, second Q, third Q और ये फोर्थ क्यू, मतलब हर क्यू में कंपनी क्या, मतलब एलआईसी क्या कर रहा है दोस्तों, ठीक है, अपना जो माल है वो खरीद रहा है। अब एलआईसी भी दोस्तों गवर्नमेंट का ही पार्ट है, यहाँ पर गवर्नमेंट की ने हिस्सा खरीद के रखा है। ठीक है, आप देख सकते हैं गवर्नमेंट में कौन हिस्सा खरीदता है उसका नाम नहीं आता है, खाली गवर्नमेंट का लिखा रहता है। लेकिन डोमेस्टिक इन्वेस्टर ने जो इसमें एलआईसी का नाम आ रहा है उन्होंने अपना स्टेक बढ़ाया है। इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखिए। ठीक है, यही चीज़ मैं दिखाने आप लोगों को यहाँ पर लाया हूँ। मतलब आप देख सकते हैं कि टीसीएस के अंदर हमें अभी अपॉर्चुनिटी नहीं दिख रही। ठीक है, बहुत सारे जन ऐसे बोल रहे हैं कि सर हमें टीसीएस के अंदर अभी अपॉर्चुनिटी नहीं दिख रही। तो दोस्तों ये क्या है, ठीक है, ये क्या है, म्यूचुअल फंड कंटिन्यूसली बाइंग कर रहा है। ठीक है, डोमेस्टिक इन्वेस्टर ने एलआईसी खटाखट से बाइंग कर रहा है, मार्केट के इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है, सेल्स बढ़ रहा है। देखिए स्लो डाउन तो सभी जगह आता है, ठीक है, इकोनॉमी और जीडीपी में स्लो डाउन आ जाता है, तो ये तो कंपनियां हैं, ठीक है, इनमें क्यों नहीं आएगा स्लो डाउन, इनमें भी आएगा। बिजनेस दस साल अच्छे चलते हैं, दो साल नहीं चलते हैं, फिर दस साल अच्छे चलते हैं, फिर दो साल नहीं चलते। परेशानी सभी को आती है, ठीक है, कभी-कभी आप लोगों की ज़िंदगी में भी आती होगी कुछ ना कुछ परेशानी, तो यही कंडीशन इन कंपनियों के साथ भी रहती है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रख के दोस्तों चलिए, और इस कंपनी को एकदम भारी क्वांटिटी में क्या करिए अपने पोर्टफोलियो में रखिए। टेंशन फ्री है, रिस्क फ्री कंपनी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। ये आप लोगों के लिए एक प्लस पॉइंट है और ये कंपनी मार्केट में बहुत अच्छी देखने को हमें मिलती है, ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं, सेकंड कंपनी को देख लेते हैं। दोस्तों नेक्स्ट कंपनी है लिखिता इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड, ठीक है। ये कंपनी आज आधे परसेंट के साथ ट्रेड कर रही है चार सौ ग्यारह रुपये पंचानवे पैसे पर। इसका प्रीवियस क्लोज था चार सौ नौ रुपये नब्बे पैसे, ओपन होता है चार सौ पंद्रह रुपये सत्तर पैसे, हाई लगाता है चार सौ अठारह रुपये बीस पैसे और लो लगाता है चार सौ आठ रुपये पचपन पैसे। आठ सौ बारह करोड़ की ये कंपनी है, ठीक है, मतलब एक माइक्रो कैप कंपनी है। पी यानी रेशो भी बढ़िया है, डिविडेंड यील्ड भी बढ़िया है। उसके साथ ही आप इसका जो बावन वीक का हाई और जो बावन वीक का लो है वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना हमें शानदार देखने को मिलता है नीचे के साइड में। इसका ओवरऑल का अगर मैं परफॉर्मेंस आपको दिखाऊं तो ये कंपनी दोस्तों अभी हाल फिलहाल में मार्केट में आई है, ज़्यादा समय इसको नहीं हुआ है, लेकिन आप देख सकते हैं कि इसने अपने शेयर होल्डर को दो सौ परसेंट का रिटर्न दे दिया है। दो हज़ार बीस में कंपनी आई थी, मतलब पेंडेमिक में आई थी, और उस समय दोस्तों मार्केट एकदम पिक पे था और उस समय आईपीओ बहुत शानदार तरीके से आ रहे थे और मार्केट में अच्छी तरीके से लिस्ट भी हो रहे थे, ठीक है। अब क्या बहुत दिनों से स्टॉक क्या कर रहा है, चार सौ रुपये का जो रेंज है ना वो होल्ड करके रखा हुआ है, ठीक है। तो इस कंपनी से रिलेटेड क्या अपडेट है वो हम देख। तो दोस्तों हम आ चुके हैं बीएसई की साइट के ऊपर और यहाँ पर आप देखिए समय अब पास आ चुका है दोस्तों स्प्लिट के अकॉर्डिंग, ठीक है। अभी दस रुपये का फेस वैल्यू है जो टूटकर पाँच रुपये का होने वाला है, मतलब हर एक इक्विटी शेयर के बदले दो इक्विटी शेयर आपको SPLIT मिलने वाला है इस कंपनी का। मतलब शेयर का जो प्राइस है वो कम होने वाला है। कब होगा, जिसका एक्स डेट दो दिसंबर को है और रिकॉर्ड डेट तीन दिसंबर को है। अगर आपको इस SPLIT में पार्टिसिपेट करना है तो आप तीस तारीख को और एक तारीख को कर सकते हो, ठीक है। मतलब अभी जिसने खरीद लिया मिलेगा, आज जिसने खरीद लिया मिलेगा, कल जिसने खरीद लिया मिलेगा। लेकिन अगर आप दो तारीख को खरीदोगे कुछ नहीं मिलेगा, तीन को खरीदोगे कुछ नहीं मिलेगा, एक को खरीदोगे मिलेगा, तीस को खरीदोगे मिलेगा, उनतीस को खरीदोगे मिलेगा, ठीक है। इसीलिए मैं आप लोगों को इतनी इजी तरीके से समझा रहा हूँ। मतलब हर दस इक्विटी शेयर के बदले बीस इक्विटी शेयर आपको यहाँ पर SPLIT के रूप में मिलने वाले हैं लिखिता इंफ्रा के। तो आप ज़रूर दोस्तों इस कंपनी को भी अपनी फोकस में रखकर चल सकते हो, काफ़ी बढ़िया ये कंपनी हमें देखने को मिलती है। तो ये था दोस्तों आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you दोस्तों।